आम आदमी पार्टी ने दक्षिण दिल्ली से अपने विधायक सहीराम पहलवान को चुनावी मैदान में उतारा है। सहीराम पहलवान जी मेरे साथ मौजूद हैं। किस तरह से चुनाव की तैयारियां कर रहे हैं? पार्टी ने भरोसा किया आपको, मैदान में उतारा है।
देखिए, मैं अपने जितने भी मेरे वरिष्ठ नेता हैं पार्टी में, संगठन में, उनका आभार व्यक्त करता हूँ, धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने मेरे ऊपर भरोसा जमाया और उसमें कोशिश रहेगी मैं खरा उतरूँ।
किस तरह से चुनाव की तैयारियां चल रही है? पदयात्रा आप कर रहे हैं, जनसभा कर रहे हैं, कई सारे कार्यक्रम भी कर रहे हैं लगातार।
देखिए, डेली के मेरे चार से पाँच प्रोग्राम रहते हैं। करीब करीब मानो आप तीन वार्डों में मेरी डेली पदयात्रा होती है, पूरा कंप्लीट तीन वार्ड डेली के, और एक या दो जनसभा होती है, तो पूरी तैयारी है।
राजनीति में लंबा अनुभव है, पार्टी ने आपको टिकट दिया है, आपके सामने बीजेपी से रामवीर बिधूड़ी जो हैं वो चुनावी मैदान में हैं। किस तरह से उन तमाम चुनौतियों का आप सामना करेंगे?
देखिए, चुनौती कोई नहीं है, ये विचारधारा की लड़ाई है, अपने अपने विचारों की लड़ाई है, अपने अपने संगठन के विचारधारा की लड़ाई है।
हम्म। जी।
वो वोट मांगेंगे न जाते हैं जाति और धर्म के नाम पे।
हम्म।
हम पिछले नौ साल में माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में दिल्ली में जो भी विकास का मॉडल तैयार हुआ है, हम अपने विकास के मॉडल पे वोट मांग रहे हैं।
जी। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल पर हम बाद में आएंगे, पहले हम ये जानना चाहते हैं कि सहीराम पहलवान आम आदमी पार्टी से विधायक हैं और ज़्यादा सहीराम पहलवान आ, किस तरह से लोगों से मिलते हैं, किस तरह से बात करते हैं, वो सब आप हमारे दर्शकों के साथ शेयर करें।
देखिए, साउथ दिल्ली में मेरा आना जाना शुरू से रहा है।
हम्म।
जब मैं पहलवानी करता था उस समय लोगों को दंगल का शौक होता था, तो मैं दंगलों में जाता था, हर गांव में, हर कॉलोनियों में दंगल होते थे।
जी। हम्म।
लोग पहले से पहचानते हैं भाई सहीराम पहलवान है। उसके बाद पहलवानी खत्म हुई तो कबड्डी के टूर्नामेंट अटेंड किए, पाँच छः साल फिर कबड्डी खेली, तो लोगों में काफ़ी आना जाना है गाँवों में, देहात में।
हम्म। तो पहलवानी के साथ साथ राजनीति में कैसे उतरे आप?
ये तो ऊपर वाला ही बता सकता है। कुछ ऐसा हुआ कि मैंने 93 में कांग्रेस ज्वाइन की और 97 में मैं टिकट मांग रहा था कांग्रेस से, कांग्रेस ने टिकट नहीं दिया।
हम्म। जी।
जिद की वजह से संघर्ष किया था पाँच साल, जिद की वजह से अगर ना दो तो मत दो, कोई बात नहीं, अगर हमारे क्षेत्र की जनता हमारे साथ है तो चुनाव लड़ेंगे।
हम्म।
निर्दलीय चुनाव लड़े और जीत गए।
सरकारी नौकरी में भी आप थे?
जी हाँ, मैं सी एस एफ में था।
इसके अलावा दिल्ली जल बोर्ड में भी थे शायद आप?
बिल्कुल, दिल्ली जल बोर्ड में भी एल डी सी था।
तो आप पूरी बात बताइए दर्शकों को।
देखिए, सी एस एफ में मैंने छः साल नौकरी की है स्पोर्ट्स कोटे पे।
हम्म। जी।
स्पोर्ट्स कोटे से ही मैं दिल्ली जल बोर्ड में लगा था, वहाँ छः महीने की है।
हम्म।
उसके बाद रास नहीं आई, फिर पहलवानी दिमाग था, अधिकारियों के अंडर काम करने का शौक ही नहीं रहा, शुरू से छोड़ दी।
हम्म।
प्रमोशन भी शायद आपको नहीं मिला था।
प्रमोशन भी एक वजह थी छोड़ने की, क्योंकि मैं National गोल्ड मेडल लिया था मैंने, तो National गोल्ड मेडल पे प्रमोशन मिलती ही मिलती है, नहीं दी कोई बात नहीं, मैं तो छोड़ दी।
जी। तो आपके सामने बीजेपी से उम्मीदवार जो हैं रामवीर बिधूड़ी जी हैं, तो उनसे मिलना जुलना होता होगा क्योंकि आप लोग एक ही समाज के से भी हैं।
हाँ बिल्कुल मिलना जुलना होता है, बस राम दुआ है, बिल्कुल मिलते हैं।
तो अब रही बात पार्टी की हम करते हैं, मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जेल में हैं, किस तरह से ग्राउंड पर लोग जो हैं किस तरह की बातें कर रहे हैं, क्या रिपोर्ट क्या है, ग्राउंड पर क्या चल रहा है?
देखिए, मैं तो कहूँगा बीजेपी ने गलत टाइम पे, गलत टाइम पे एक सही आदमी को बंद कर दिया।
हम्म। हम्म।
आप इसकी गहराई में जाएं, जिस आदमी के बयान पे मुख्यमंत्री जी को गिरफ्तार किया गया है, उस आदमी ने 60 करोड़ रुपए का चुनावी बॉन्ड बीजेपी से लिया है, 60 करोड़ का कितना बड़ा चंदा लिया है, और उसको बेल दे दी गई।
हम्म। हम्म।
मैंने एक उसे बनाया था, उसे बेल दे दी, किस वक्त से कारण से दी है कि पीठ में दर्द है इसलिए बेल दे देते हैं।
हम्म।
दूसरा, एक दो आदमियों की गवाही पे उनको गिरफ्तार किया गया अरविंद जी को। दूसरा आदमी था जो उसके परिवार से आज साउथ में लोकसभा प्रत्याशी भारतीय जनता पार्टी ने उतारा है, उसी के परिवार से।
हम्म।
अब ऐसे लोगों जो आपको चुनावी बॉन्ड भी दे रहे हैं, आप उन्हें लोकसभा का प्रत्याशी भी बना रहे हैं, उन ऐसे लोगों के गवाही पे, जबकि उससे पहले 7 बार दोनों की 8-8 बार गवाही हुई है, एक बार भी मुख्यमंत्री जी का कहीं चर्चा नहीं, कोई नाम नहीं।
हम्म। हम्म।
लास्ट के बयान में उन्होंने एक चर्चा कर दी, हाँ हम मिले, मिलने के लिए मुख्यमंत्री है, वो दिल्ली का मुख्यमंत्री है, कई हजार लोग दिल्ली जाते हैं, आप उनके कहने पर किसी को गिरफ्तार कर लोगे?
जी।
देखिए, अरविंद केजरीवाल एक शख्सियत है,
हम्म।
3 बार दिल्ली का मुख्यमंत्री रहा है, एक बार 70 में से 67 सीट दिल्ली की जनता ने दी है, एक बार 70 में से 62 सीट, रिकॉर्ड तोड़ इतिहास है ये।
जी।
ऐसे आदमी को जितना इतना भरोसा होते हुए एक आदमी को आप ऐसे ही उठा के उसे जेल में डाल दोगे, गलत है।
हम्म। आज आम आदमी पार्टी की वरिष्ठ नेता आतिशी ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था और ये कहा था कि दिल्ली में राष्ट्रपति शासन जो है वो बीजेपी लगा सकती है, इस पर आपका क्या रिएक्शन होगा?
देखिए, बीजेपी ने दिल्ली की जनता के वोट का अपमान किया सीधा सीधा, और आज इस हद तक वो नीचे निचले स्तर पे आ गए हैं कि आने वाले समय में वो कुछ भी कर सकते हैं दिल्ली की जनता के साथ में।
हम्म। तो जब आप ग्राउंड पर जाते होंगे तो कहीं ना कहीं जनता के माइंड में ये होता होगा कि मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जेल में है, लगातार पार्टी में जो है बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है, और जिस तरह से अभी दिल्ली सरकार के मंत्री राजकुमार आनंद ने इस्तीफा दिया, तो ये कई सारी बातें जो हैं वो ग्राउंड पर भी देखने को मिलती होगी, उनका आप सामना किस तरह से करते हैं?
नहीं, उनका मैं सामना नहीं करता, वो मेरे से खुद कहते हैं
हम्म।
कि केंद्र सरकार ने जो किया बिल्कुल गलत किया है।
हम्म।
वो खुद कहते हैं, मैं नहीं कहता।
हम्म।
और रही राजकुमार आनंद जी की बात, मेरी सहानुभूति है उसके साथ में, मेरा साथी रहा चार साल, मेरी उसके साथ में सहानुभूति है, काम किया उसने सरकार में बैठ के।
जी। हम्म। हम्म।
लेकिन अभी कुछ दिन पहले उसके यहाँ तेईस घंटे ईडी, उसके घर में तेईस घंटे ईडी घुस के बैठी रही है, तो उसको इतना डरा दिया, इतना प्रेशराइज किया कि बेचारा परेशान हो गया।
हम्म। जी।
तो कोई बात नहीं, मेरी सहानुभूति उसके साथ है।
तो आपको लगता है कि ईडी के दबाव में आकर उन्होंने रिजाइन कर दिया?
देखिए, पहले जब हम कहते थे कि हमारे विधायकों को तोड़ा जा रहा है, खरीदने की बात की जा रही है, डराने की बात की जा रही है, तो आप मीडिया में हमसे प्रूफ मांगते थे कि प्रूफ दो, आप क्या प्रूफ है, राजकुमार आनंद प्रूफ है कि नहीं है।
जी। हम्म। हम्म। जी। हम्म।
उसके घर आप पूरे चौबीस घंटे, तेईस घंटे, चौबीस घंटे ईडी बैठाए रखते हो, सीबीआई बैठाए रखते हो, आज उसे मजबूरी में जाना पड़ा ना, पार्टी छोड़नी पड़ी।
हम्म। हम्म।
ये प्रूफ हो गया ना अब।
तो आप लोगों को लगता है कि ईडी जो है लगातार दबाव बना रही थी, इस वजह से उन्होंने पार्टी छोड़ा, ये बिल्कुल कंफर्म आप लोगों को लगता है सर?
और क्या कारण हो सकता है?
हम्म।
और तो मुझे कोई कारण नजर नहीं आता, खाली यही कारण है और कोई कारण नहीं है।
हम्म। और भी कई सारी बातें उन्होंने कहा अपने इस्तीफा का जो पत्र था कि दलितों का सम्मान नहीं होता है पार्टी में, या कोई भी ऐसा दलित नेता नहीं है जो अगुवाई करे दलित समाज की।
देखिए, जब वो बोल रहा था या उसकी रिकॉर्डिंग निकाल के देखो आप, जिस तरह मैं आपसे बात कर रहा हूं इस तरह नहीं बोल रहा था वो, वो एक पेपर पढ़ रहा है लिखी हुई,
जी। हम्म। हम्म।
वो तो रिटर्न में उसे दिया गया है कि आपको ये बोलना है, उसे पढ़ के वो बोल रहा है।
हम्म।
तो इससे तो साफ है कि मजबूरी उसके दबाव में है।
जी। तमाम महिलाएं भी मिलती होंगी जब आप चुनाव प्रचार में जाते होंगे, जनसभा करते होंगे, पैदल यात्रा भी आप कर रहे हैं, तो महिलाओं का क्या कहना है, वो लोग क्या पार्टी से उम्मीद कर रहे हैं?
महिलाएं तो छतों से चिल्ला चिल्ला के कह रही हैं कि हम आपके साथ हैं, हम आपके साथ हैं, हम अरविंद जी के साथ हैं।
हम्म।
छतों से चिल्ला चिल्ला के कह रही हैं, छतों से फूलों की बारिश करती हैं।
हम्म। उम्मीद है जीत कर आएंगे आप इस बार।
एक सौ एक सौ एक परसेंट क्षेत्र की जनता साथ है। बड़े बुजुर्गों का मेरे पास, मेरे सर पे आशीर्वाद है, भगवान की कृपा है, माता रानी की कृपा है, नवरात्रे चल रहे हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो आपने सुना आम आदमी पार्टी के दक्षिण दिल्ली से उम्मीदवार सहीराम पहलवान को। दिल्ली से कैमरामैन नागेंद्र के साथ श्वेता गुप्ता।